नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, यूरोप से एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है। दरअसल यूरोप, यूरोपियन यूनियन में 27 कंट्रीज आते हैं, उसमें से मोस्ट ऑफ द कंट्रीज जो हैं वो रिसेशन में जा चुके हैं। रिसेशन का मतलब जस जब किसी देश की अर्थव्यवस्था लगातार दो क्वार्टर में अगर निगेटिव में रहती है तो उसको रिसेशन बोलते हैं। क्वार्टर, क्वार्टर किसे कहते हैं? क्वार्टर कहते हैं तीन महीने के, तीन महीनों को क्वार्टर बोलते हैं। जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, ये एक क्वार्टर है, और अप्रैल, मई, जून, ये दो क्वार्टर हुआ। तो ऐसे तीन तीन महीनों को एक क्वार्टर बोलते हैं। तो ऐसे लगातार दो क्वार्टर में अगर आप किसी देश की ग्रोथ निगेटिव में रहती है तो उसको बोलते हैं कि ये देश रिसेशन में आ चुका है, और रिसेशन बहुत ही ख़राब चीज़ होती है। अब बताते हैं कि यूरोपियन यूनियन में मेनली कौन-कौन से देश रिसेशन में आ चुके हैं, जिनकी जो ग्रोथ है, अभी रिसेशन कहना ठीक नहीं है, अभी दरअसल उनकी ग्रोथ निगेटिव में आई है। तो अगर ये दो क्वार्टर में ऐसा ही हो जाता है तो फिर वो रिसेशन कहलाएगा, फिर वो रिसेशन होगा। जैसे कि फिनलैंड है, आयरलैंड है, ये कोई छोटे देश नहीं है, इनकी अर्थव्यवस्था अच्छी है। ब्रिटेन, ये भी कितना बड़ा देश है। एक नाम आपको सबसे ज़्यादा चौंकाएगा, बहरीन का वो। इसके अलावा अफ्रीका से अगर देखें तो साउथ अफ्रीका, कनाडा सबसे ज़्यादा चौंकाने वाला, जो भारत के विरोध में पता नहीं क्या से क्या कर रहा है इस वक्त, उसकी अर्थव्यवस्था भी नेगेटिव जा चुकी है। दोस्तों, अब ये समझ लीजिए कि भारत की अर्थव्यवस्था काफ़ी मजबूत है। हम लोग बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर चुके हैं अपनी अर्थव्यवस्था पे, उसका रिजल्ट भी हमें मिल रहा है। भारत की अर्थव्यवस्था छः से सात प्रतिशत मतलब पॉजिटिव चल रही है। छः से सात प्रतिशत काफ़ी अच्छी ग्रोथ रेट है जो भारत अचीव कर रहा है। तो अब ये कहा जा रहा है कि अगर यूरोपियन कंट्रीज अगर रिसेशन में चले जाते हैं तो ये भारत के लिए एक अपॉर्चुनिटी भी होगी उसमें से पैसे कमाने के लिए। अगर भारत इस अपॉर्चुनिटी को प्रॉपरली ग्रैब कर लेता है तो ये मान लीजिए कि हम लोग जो इकॉनमी में अभी पाँचवीं रैंक हासिल पे पाँचवें स्पॉट पर हैं, ये बहुत ही जल्दी हम लोग इसको क्रॉस कर सकते हैं। हम लोग फोर्थ या थर्ड में आ सकते हैं, क्योंकि हमसे सिर्फ दो लोग आगे हैं, थर्ड और फोर्थ वाले जो आगे हैं वो है जर्मनी और जापान। जापान ऑलरेडी रिसेशन में है, जर्मनी की ग्रोथ निगेटिव है। अब ये वो भी वो जो गैप है हमारे इकॉनमी का और इन दोनों कंट्री की इकॉनमी का, वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इसलिए ये भारत के पास एक बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है यूरोपियन कंट्रीज़ में जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हमको मिलती है उसे हमें ग्रैब करना चाहिए। हमारी अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी है, बहुत ही फोकस्ड है, बहुत अच्छे से चल रही है। छः से सात परसेंट की ग्रोथ तो हमें मिल ही रही है। साथ ही साथ अगर हम इस रिसेशन का फ़ायदा उठा लेते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ, तो ये समझ लीजिए कि हमारा इकॉनमी आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता है। हमें थर्ड स्पॉट तो मिल ही जाएगा वर्ल्ड में, तीसरे नंबर की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हमारी बन जाएगी। सबसे ज़्यादा चौंकाने वाला जो नाम है वो कनाडा का है। कनाडा का सोचिए हालत ख़राब हो गई है, लेकिन भारत का विरोध इनसे नहीं ख़त्म हो पा रहा है। वहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, भारत विरोधी गतिविधियों में लगे हुए हैं। किसी भी तरह से कोई न किसी चीज़ का सबूत देना है न कुछ करना है, फिर भी भारत के खिलाफ कोई ना कोई नया प्रोपेगेंडा या रचा करते हैं। अपनी इकॉनमी पे इनका फोकस नहीं है कि वो निगेटिव जा रही है, उस पर इनको कुछ ध्यान देना चाहिए, जिससे कि कुछ इनके यहाँ काम हो सके, लोगों की जो महँगाई बढ़ी हुई है ये कम हो, लोगों को रोज़गार ज़्यादा मिले, उस पर फोकस नहीं इनका। भारत में तो कम से कम ये प्रॉब्लम तो नहीं है कि हम लोग बेरोज़गारी ज़्यादा झेल रहे हों। कम से कम पहले से तो जो जो बेरोज़गारी हुआ करती थी भारत में, उसमें तो काफ़ी कंट्रोल आया हुआ है। हमारे यहाँ लोगों के पास रोज़गार भी है। दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ है और इससे अगर जुड़ी हुई कोई और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।